दोस्तों आज की वीडियो में आपके साथ बात करने वाला हूँ रिफरेंसिंग के बारे में मैंने आपको बहुत वीडियो में पहले ही बताया है कि रिफरेंसिंग की मदद से आपको जॉब लग सकता है तो आज की विडियो में हम इसके बारे में जानने माले हैं कि referencing मतलब क्या होता है referencing के मदद से में job कैसे लग सकता है यहाँ पी इसके फाइदे क्या होता है और यहाँ पर referencing मतलब exactly चीज क्या होती है इन सब चीजों के बार में आज मैं आपके साथ इंट्रेस्टिंग बाते को शेयर करने वादा हूँ तो इस वीडियो को शुरू से लेकर आन तक जरूर देखे दोस्तो आज की रेट में फार्मसेटिकल कंपनी में जॉब लगना बहुत मुश्किल है क्योंकि यहाँ पर BAC, MSC और Pharmacy की कैंडिकल की नमबर है बहुत ज्यादा है इस वज़े से होता है कि कंपनी के पास अल्ड़ेडी बहुत सारे उक्ष्ण होते तो यहाँ पर रिफरेंसिंग नाम का जो अक्ष्ण है जहां से हमें जॉब लग सकते हैं बहुत कारीकर साबित होता है क्योंकि यहां पर रेफ्रेंसी की मदद से बहुत सारे लोग यहां पर जॉब के लिए जा दिया अगर आप सोच रहे कि जब आपके डिगरी कंप्लीट हो जाएगी तो कंपनी आपके पास आएगी आपके पास आने के बाद वह आपको बोलेगी आप अमारे कंपने में काम करोंगे क्या ऐसा नहीं होता दोस्तों यहां पर आज की डेट में इतनी जादा कंपिटिशन बढ़ चुकी इसवजे से यहां पर कंपनी अपने ऑप्षिन बहुत जादा यहां पर लिमिडेट कर चुकी कि कंपनी ऐसे सोच दिये कि अगर कोई ज जाकर वहाँ पर इंटर्वी लेना, उसके बाद कांडिट को सिलेट करना, उसके बाद हमारी कंपणी में आके उन्हें ट्रेडिंग देना, उसके बाद उनका यहाँ पर कांट्रेक्ट साइन करना, उसके बाद काम करना स्टार्ड कर जाएंगे, इतनी जाधा प्रोसेस करने के बजाए क्यों ना हम ऐसे कांडिडिट्स ले जो हमारे पहचान के हो अब आप बोलेंगे हमारे पहचान के के मतलब क्या दोस्तों दीखें कमपणी में अल्रडी जितने भी लोग काम करते हैं सबस्थ में बात कुरूँगे आप पर प्रोड़क्शन दिपार्मेंट में सिप से तो यहां पर 10 में से कम से कम एक एंसान और विल्लेटेटों नहीं भी हुवा थे कि यहां पर पॉसिपीलिटी जाद ऌती ही कि तो गरिंघी घ्रीजोन दीघराकों जाता हैं अर कि अ कुअ कि हैंज़के डिन संवा यो खोते ह। कंपणी इसी का फाइदा उटा दी यह कंपणी ऐसी सूस थी कि यह जो उसके जान पैचन वाली लोग है क्यों ना इनकोई जान कर ले अगर उनमें कोई एपविलेटी हो तो एक ऐसा कंडिडेट में मिल जाएगा जो बरोसे मन भी हो और अगर फ्यूचर में इस कंडिडेट न कर रहे है वो खुद की रिपूटिशन भी ध्यान में रहेगा उसको खुद की रिपूटिशन भी बहुत जादा इंपॉर्डन होगी उस कंपणी में इसलिए वह वही कंडिडेट लाईगा जो बहुत अच्छे होंगे जिनकी क्यापबिलिटी होगी जो काम करने में है तो आप डारेक्ली उसे कॉंटेक करके बता सकते हैं कि हमारी कंपरी में वाकेंसी है जब वह इंटर्यू के लिए आएगा तो कंपनी आजकी डेट में रिफ्रेंसिंग के लिए बहुत बहुत सेंसेटिव हो चुके है जब आप आप इंटर्यू के लिए जाओगे कौन इसुरेंस के डिपार्मेंट की कौनसी भी पोस्ट हो जब अब उसकी इंटर्यू के लिए जाएंगे तब आपको सबसे पहले वह फॉर्म करने के लिए बोलते हैं और फॉर्म के उपर एक सेक्शिन होता है जहाँ पर होता है रिफ्रेंसिंग या जिस इंसान के रिफ्रेंस क्योंकि क्योंकि कंपनी वरोसा करती है ऌर अफ्र आपके जाधmpfen अपके आपकी वरोसा करेगी तो आपको पेइमेंट भीऊतना अछा बेगे प्राइवेट में यहां पर कोई किसी के उपर डार्विट लेना उसको कंपनी में यहां पर बेंटी कर लेना उसके बाद अगर वो कंडिड़े अच्छा निकला तो ठीक है तो तो यहां पर पर कंपनी का लॉस होता है तो यह इसी वज़े से company reference की मदद से बहुत बहुत candidate यहाँ पर अपनी कुछ के company में recruit करना चाहती है सबसे last time में एक बात आती है कि referencing हम कैसे करें तो दोस्तों देखिए referencing के लिए ऐसा भी course नहीं है special कि यह बात करेंगे तो आप reference referencing के आपको job लग जाएगे यह एक बात में आपको जरूब बोलूगा कि अगर आप अपके degree को जाएगे जाने इस अपन में बात करूँ कौन से भी फिल्म हो जो professional चाहे doctor हो चाहे medical हो चाहे pharmacy हो चाहे कौन से भी फिल्म हो जो professional है उसमें आपके relations, आपके seniors, आपके juniors, आपके colleagues, आपके teachers इंस आपके साथ कहसे है यह आपके लिए बहुत important होते है और कौन से इनमों के काम आजाए यह हमने इसका expect ने कर सकते है यह बहुत बड़ी चीज होते है कि जब भी आप college के ले जाएंगे तो आपके relations आप सब लोगों के साथ अच्छे रहे हैं ऐसा नहीं कि सब लोगों के साथ से पच्छा बोलना है तो मतलब मतलब आपको कोई कैसे भी बोल रहा है आप सिप ऐसा लोग आप ऐसे सोच रहे है क कि मुझे reference मेलेगा तो मैं से अच्छा हो लोगा इतने भी जरूरत नहीं पड़ती अगर आपके किसी 10-12-15 लोग के साथ अच्छे relations है फिर भी काम आ जाते हैं कि उन 10-15 लोगों में से और कोई पाच लोग होते हैं जिनका pharmacy के related को नाता होता है उनके दो लोग होती है जिनक जाता लोग को रिक्रूट होती है और package भी बहुत अट्रेक्टिव लोग company देती है क्योंकि company का आपके उपर सबसे जाधा बरोसा होता है तो यह तहा रेफ्रेंसिंग की उपर वीडियो अगर आपको वीडियो थोड़ा सभी पसंद आ गया है दोस्तों तो इस लोडियों को कर दोस्तों एक कर दोस्तों चनुछेफ कर दोस्तों की उपर सकते है जेकिता फबस आपके लोग बना cauliflower मैं सबसे दोस्तों झालव को वीडियों को भीडियों को बेंस सकते है लोब कना तोस्तुशं आपको bindsakah गया है जोच वीषकों मैं मैं टया है क्युत्खक अबस झाल झाल